Hello students, welcome back to my YouTube channel Let's Learn with Dr.Sarita. Students, इसके पिछले क्लास में हम लोगों ने मिनरल्स के बारे में कुछ बेसिक जानकारी ली थी और समझा था कि मिनरल्स हमारे लिए हमारे शरीर में किस प्रकार से कार्य करते हैं। हमने देखा था कि मिनरल भी एक पोषक तत्व है जो कि क्या है, एक अकार्बनिक पोषक तत्व है। बाकी जो पोषक तत्व हैं प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फैट्स और विटामिन, वो क्या है, कार्बनिक पोषक तत्व है। लेकिन मिनरल क्या है, मिनरल एक अकार्बनिक पोषक तत्व है और हमारे शरीर के लिए कुल 24 जो है खनिज तत्व वह आवश्यक होते हैं, जो कि 4% के रूप में पाए जाते हैं। मतलब 4% हमारे शरीर में खनिज तत्व पाए जाते हैं। इन सब चीज़ों का हम लोगों ने पिछले क्लास में समझा था और देखा था कि मिनरल हमारे लिए किस प्रकार से कार्य करते हैं। मिनरल का क्लासिफिकेशन हम कितने वर्गों में करते हैं, तो हमने देखा था कि मिनरल का क्लासिफिकेशन हम दो वर्गों में करते हैं, मुख्य खनिज तत्व और गौण खनिज तत्व। मुख्य को हम इंग्लिश में मेजर या माइक्रो मिनरल्स भी कहते हैं और गौण को हम लोग ट्रेस और या माइक्रो मिनरल्स भी कहते हैं, है ना। और इस प्रकार आज हम क्लास को कंटिन्यू करते हुए, मिनरल्स के चैप्टर को कंटिन्यू करते हुए हम आज हम लोग जो मेजर खनिज तत्व है, मेजर जो मिनरल्स हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। क्या है मेजर खनिज तत्व? कैल्शियम है, फास्फोरस है, पोटेशियम है, सल्फर है, सोडियम है, क्लोरीन है और मैग्नीशियम है। तो चलिए हम क्लास को शुरू करते हैं। देखिए, पहला जो मुख्य खनिज तत्व है वो है कैल्शियम है। ठीक है, पहला जो मुख्य खनिज तत्व है वो क्या है, वो कैल्शियम है। कैल्शियम हमारे शरीर में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। कैल्शियम की उपस्थिति हमारे शरीर में सभी खनिज तत्वों से अधिक मात्रा में होता है। लगभग शरीर भार का 2% जो होता है वो कैल्शियम होता है। शरीर भार का 2% क्या होता है, कैल्शियम होता है। शरीर भार का 2% हम हमारे शरीर में कैल्शियम पाया जाता है। और जब एक एडल्ट की बात करें तो उसमें लगभग 1200 कैल्शियम उसके शरीर में पाया जाता है। एक वयस्क व्यक्ति के शरीर में 1200 ग्राम कैल्शियम पाया जाता है। ठीक है, इसीलिए हड और ये कैल्शियम कहाँ पाया जाता है, तो कैल्शियम का 99% भाग हमारे शरीर में, हाँ, हमारे दांतों में और हड्डियों में पाया जाता है, हमारे बोन्स और टीथ में पाया जाता है। इसीलिए जो हड्डियों को क्या कहते हैं, कैल्शियम का भंडार गृह भी कहते हैं। हड्डियों को कैल्शियम का भंडार गृह भी कहा जाता है। ठीक है, बाकी जो 1% कैल्शियम होता है वो कहाँ स्टोर होता है, तो कैल्शियम रक्त में, कोमल तंतुओं में, तरल पदार्थ में, मतलब हमारे टिश्यूज़ में, हमारे ब्लड में और जितने भी शरीर में फ्लूइड है उसमें 1% कैल्शियम रहता है। तो आप देख लीजिए कि 99% कैल्शियम का यूज़ कहाँ हो रहा है हमारे शरीर में, तो हमारे हड्डियों के निर्माण में और हमारे दांतों के निर्माण में इसका यूज़ हो रहा है। ठीक है, नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि और क्या इसमें है। तो कैल्शियम का ही तो हमने देखा कि कैल्शियम हमारे शरीर में किस प्रकार से कितनी मात्रा में उपस्थित है, उपस्थित रहता है और किस प्रकार से इसका डिवाइड हमारे शरीर के अंगों में होता है, है ना। अब हम देख लेते हैं इसकी कार्य क्या है, फंक्शन क्या है। फंक्शन क्या है तो ये क्या कार्य कर रहा है, ये हड्डियों का निर्माण कर रहा है, दांतों का निर्माण कर रहा है, रक्त जमाने का कार्य कर रहा है। यहाँ पे धातु है, यहाँ पे दांत होगा, ठीक है। रक्त जमाने का काम कर रहा है, मांसपेशियों के संकुचन और, और निय, पर नियंत्रित नियंत्रित कर रहा है, हृदय की गति को संतुलित बनाता है, पोषक तत्वों के अवशोषण के लिए सहायक है और संवेदना का ट्रांसफ़र कर रहा है। देखिए हम हमारे शरीर में जो हड्डियाँ और दांत है वो किससे बनी होती है, वो कैल्शियम फास्फोरस से बनी होती है। आप देखते हैं कि जब एक छोटा बच्चा, जब बच्चा छोटा होता है, माँ के गर्भ में होता है, जब उसका फर्म बच्चे का विकास होता है जब, तो क्या होता है उस वक्त उसमें हड्डियाँ नहीं होती हैं, उसमें उसमें हड्डियों के स्थान पे क्या होता है, मैट्रिक्स होता है। हड्डियों के स्थान पे मैट्रिक्स होता है, ठीक है। क्या होता है, मैट्रिक्स। हड्डियों के स्थान पे मैट्रिक्स होता है। आप जो जो हम मैं वर्ड बोल रही हूँ, जो भी बोल रही हूँ, उसको आप नोट डाउन करते रहिएगा, क्योंकि इतना डिटेल में लिखना तो जरूर संभव नहीं है यहाँ पे कि हड्डियों और दांतों के बारे में हम बताएं तो सारा डिटेल यहाँ पे आपको स्लाइड में पॉसिबल नहीं है। तो आपको स्लाइड में एक एक चीज़ का जो हम डिस्क्राइब कर रहे हैं, सपोज that हड्डी और दांतों के बारे के निर्माण कैल्शियम से कैसे हो रहा है, तो आप उसको लिखिए कि जब गर्भ में बच्चा होता है तो उसमें उसमें हड्डियाँ नहीं होती, क्या होता है उसमें मैट्रिक्स होता है। और ये जब बच्चा फिर पैदा लेता है तो हड्डियाँ, वो जो मैट्रिक्स होता है वो कार्टिलेज का रूप धारण कर लेती है। किसका रूप धारण करती है, वो कार्टिलेज का रूप धारण कर लेती है, कार्टिलेज के रूप में चेंज हो जाता है। कार्टिलेज के रूप में ये हड्डियाँ क्या चेंज हो जाती हैं, ठीक है, कार्टिलेज हो जाता है। पहले मैट्रिक्स होता है, मैट्रिक्स का रूप में रहती है, फिर कार्टिलेज, और इन कार्टिलेज पर क्या होता है, जैसे जैसे बच्चे का विकास होता है तो इस कार्टिलेज पे क्या होता है, कैल्शियम स्टोर होने लगती है, जमा होने लगती है, और कैल्शियम के जमा होने से ही हड्डियाँ कड़ी और मजबूत होती है। और इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, हड्डियों पर कैल्शियम जमा के होने की प्रक्रिया को कैल्सिफिकेशन कहते हैं। तो बच्चों में कैल्सिफिकेशन होने के लिए कैल्शियम नितांत ही आवश्यक है, ठीक है। और इस कार्य में उसको मदद करता है फास्फोरस, कैल्शियम का मदद करता है फास्फोरस, ठीक है। कैल्शियम और फास्फोरस दोनों मिलके कैल्शियम फास्फेट बनाते हैं और तब कैल्सिफिकेशन की प्रक्रिया होती है, यानी कि हड्डियों पर वे जमा होने लगते हैं और हड्डियां कड़ी होती है। इस प्रकार हड्डियों का निर्माण होता है। अब जब दांतों के निर्माण की बात करें तो शरीर में कैल्शियम और फास्फोरस के मिलने से क्या बनता है, कैल्शियम फास्फेट बनता है। और यह हड्डियों के साथ साथ दांतों के इनेमल और डेंटाइन का भी निर्माण करते हैं, ठीक है। दांतों के जो ठोस चीज़, दांतें जो ठोस की जो एनामल होती है इसको दंत वल्लक कहते हैं, और डेंटाइन यानी कि दंत धातु कहते हैं जिसमें दांत फंसी रहती है।
तो इसके निर्माण के लिए भी कैल्शियम का नितांत आवश्यक है। तो इस प्रकार हड्डियों और दांतों का निर्माण कर रहा है। रक्त का थक्का कैसे जमा रहा है? तो हम हम जानते हैं कि हमारे ब्लड में क्या होता है, प्लेटलेट्स रहता है, हमारे रक्त में प्लेटलेट्स पाया जाता है, ठीक है। और प्लेटलेट्स कैल्शियम की उपस्थिति में क्या बनाता है, प्रो थ्रोम्बोप्लास्टिन बनाता है। कैल्शियम जो है ब्लड में बनाता है, किसी ब्लड प्लेटलेट्स में, ब्लड प्लेटलेट्स जो है कैल्शियम की उपस्थिति में बनाते हैं थ्रोम्बोप्लास्टिन, थ्रोम्बोप्लास्टिन बनाते हैं, ठीक है। थ्रोम्बो थ्रोम्बोप्लास्टिन प्लास्टिन बनाते हैं, ठीक है। क्या बनाते हैं, थ्रोम्बोप्लास्टिन। कैसे बना बनता है थ्रोम्बोप्लास्टिन? तो ब्लड प्लेटलेट्स जो होते हैं कैल्शियम की उपस्थिति में क्या बनाते हैं, तो थ्रोम्बोप्लास्टिन बनाते हैं। और ये ब्लड प्लेटलेट्स प्लस कैल्शियम, जब ब्लड का प्लेटलेट्स और कैल्शियम बन जाता मिल जाता है तो थ्रोम्बोप्लास्टिन बनता है, ठीक है। और फिर ये थ्रोम्बोप्लास्टिन कैल्शियम और विटामिन के, रक्त जमाने में विटामिन के सहायक होता है ना, तो थ्रोम्बोप्लास्टिन कैल्शियम और विटामिन के मिल के एक साथ जब मिल जाते हैं तो थ्रोम्बिन बनाते हैं। क्या बनाते हैं, इन सब सारे जो टर्म्स बोल रही हूँ उसको लिख लीजिए। थ्रोम्बिन कैसे बनता है, तो थ्रोम्बोप्लास्टिन पहले क्या हुआ, थ्रोम्बोप्लास्टिन किसने बनाया, ब्लड प्लेटलेट्स में जो ब्लड का प्लेटलेट्स है उसमें कैल्शियम मिला तो थ्रोम्बोप्लास्टिन बना। अब थ्रोम्बोप्लास्टिन कैसे बना, ब्लड प्लेटलेट्स प्लेटलेट्स और कैल्शियम मिलके। अब जब थ्रोम्बोप्लास्टिन हो गया तो थ्रोम्बोप्लास्टिन में कैल्शियम तो है ही, साथ में विटामिन के भी मिल गया तो क्या बन गया, थ्रोम्बिन बन गया, ठीक है। अब थ्रोम्बिन क्या करता है, थ्रोम्बिन रक्त प्लाज्मा की फाइब्रोजिन प्रोटीन को रक्त प्लाज्मा में फाइब्रो फाइब्रोनोजिन प्रोटीन पाया जाता है, फाइब्रोनोजिन प्रोटीन पाया जाता है रक्त प्लाज्मा में, उसको क्या वो उसको क्या करता है, थ्रोम्बिन फाइब्रिन में चेंज कर जाता है। फिर ये फाइब्रिन क्या होता है, एक जाली नुमा संरचना बनाती है जिसमें रेड ब्लड सेल हमारे फंस जाते हैं और इनके फंसने से क्या होता है, रक्त का थक्का जमता है। एक बार फिर मैं आपको समझा देती हूँ रक्त का थक्का जमाने में कैसे सहायक होता है। देखिए हमारे शरीर में ब्लड प्लेटलेट्स होता है, ब्लड प्लेटलेट्स कैल्शियम से जब मिलता है तो थ्रोम्बोप्लास्टिन बनता है, ठीक है। अब थ्रोम्बोप्लास्टिन बन गया तो थ्रोम्बोप्लास्टिन और आ, उसमें विटामिन के मिल के क्या बनाते हैं, थ्रोम्बिन बनाते हैं, ठीक है। थ्रोम्बिन जब बन गया तो थ्रोम्बिन रक्त प्लाज्मा की फाइब्रो रक्त प्लाज्मा में एक प्रोटीन पाया जाता है फाइ फाइब्रोनोजिन, ठीक है। फाइब्रोनोजिन प्रोटीन को कन्वर्ट कर देता है फाइब्रिन में, ठीक है। फाइब्रिन बनता है और ये फाइब्रिन क्या काम करता है, ये फाइब्रिन क्या जाली नुमा एक संरचना बनाता है जिसमें रेड ब्लड सेल फंस जाते हैं और थक्का का रूप धारण कर लेते हैं। तो इस प्रकार से हमारे शरीर में रक्त का जमाव होता है, ठीक है, तो इसमें कैल्शियम सहायक होती है। नेक्स्ट है मांसपेशियों के संकुचन पर नियंत्रण। मांसपेशियों को कैल्शियम फैलाने और सुकड़ाना, सुकड़ाने में मदद करता है, यानी कि उसको नियंत्रित करता है, उसके फैलने में और सिकुड़ने में नियंत्रित करता है, ठीक है। तो इस क्रिया की में कैल्शियम की आवश्यकता होती है। जब शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाती है तब मांसपेशियों में इरिटेशन होने लगता है, मतलब एक तरह का क्षोभ उत्पन्न होने लगता है, जिसको क्या कहते हैं, टिटेनी। यानी कि शरीर में कैल्शियम की कमी हो जाएगी तो टिटेनी नामक बीमारी हो जाए, हो जाती है, ठीक है, जिसमें कि हड-, हमारे जो मसल्स होते हैं, मांसपेशियां होती हैं, वो मुड़ने लगती है और उसमें दर्द होने लगता है। तो इस रोग को क्या कहते हैं, टिटेनी कहते हैं। नेक्स्ट क्या है कि हृदय की गति को संतुलित बनाता है। जो कैल्शियम है, हृदय की जो गति होती है, हमारे हृदय हमेशा धक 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 करता रहता है तो और फैलता है, सिकुड़ता है ना, तो इसको, इसकी जो गति है उसको सामान्य बनाने रखने के लिए कैल्शियम की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट है कि पोषक तत्वों के अवशोषण के लिए कैल्शियम जो है, जो आवश्यक पोषक तत्व होते हैं, जो, अ, माइक्रो, अ, मैक्रो पोषक तत्व होते हैं, है ना। मैक्रो पोषक तत्व क्या है, जो ज़्यादा मात्रा में आवश्यकता होती है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, यही है ना। और माइक्रो में हम लोग विटामिन्स और मिनरल्स को लेते हैं। तो जो कैल्शियम क्या करता है, जो मैक्रो पोषक तत्व है यानी कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और या फैट हैं और कुछ एंजाइम्स की क्रियाशीलता को बढ़ाता है, ठीक है। और क्या करता है, जैसे कि मान लीजिए कि एक क्लोम ग्रंथि है जो जिसके द्वारा इंसुलिन स्रावित होता है, उसको भी कंट्रोल करता है। तो हमारे पोषक तत्वों को क्या करता है, ये अवशोषण में मदद करता है। शरीर में जितने भी पोषक तत्व हैं उनके अवशोषण में कैल्शियम मदद करता है। फिर क्या है नेक्स्ट, संवेदना ट्रांसफ़र करना। ये हमारे शरीर की जो सेंसरी ऑर्गन है उसमें संवेदनाओं का, सूचनाओं को आदान प्रदान करने में कैल्शियम सहयोग करता है, ठीक है। इस प्रकार हम देखते हैं कि कैल्शियम हमारे शरीर में विभिन्न कार्य करते हैं, हड्डियों और दांतों के निर्माण कर रहे हैं, रक्त जमाने में सहायक है, मांसपेशियों के संकुचन पर नियंत्रण कर रहे हैं, हृदय की गति को संतुलित बनाते हैं, पोषक तत्व का अवशोषण के लिए आवश्यक है और संवेदनाओं का ट्रांसफ़र कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, कैल्शियम की कमी से हम क्या होता है हम देखेंगे कि कैल्शियम की कमी से क्या होता है। तो कैल्शियम की कमी का प्रभाव अलग-अलग अवस्थाओं में अलग-अलग रूप के रूप में देखने को मिलता है। जैसे कि शैशवावस्था की बात कर लें तो शैशवावस्था में कैल्शियम क्या होता है, कैल्शियम बच्चा, आप जानते हैं कि शैशवावस्था में क्या होता है, ग्रोथिंग पीरियड होता है, बच्चे बढ़ते हैं, है ना, उनका विकास की सम-, समय होता है। तो विकास का समय हो गया तो ऑब्वियसली है कि हड्डियाँ भी विकसित होंगी, हड्डियाँ मजबूत होंगी, विकसित होंगी। तो इस अवस्था में अगर कैल्शियम की कमी हो जाती है तो कैल्सिफिकेशन नहीं हो पाता है। कैल्सिफिकेशन आप समझ चुके हैं, आप अभी अभी मैंने बताया कि कैल्सिफिकेशन क्या होता है, हमारे हड्डियों का कड़ा और मजबूत होना, है ना। कॉर्टिलेज पे जब कैल्शियम जमा होने लगता है तो उस प्रक्रिया को कैल्शियम कैल्सिफिकेशन कहते हैं। तो अगर कैल्शियम की कमी होगी तो बच्चों में कैल्सिफिकेशन नहीं होगा, कैल्सिफिकेशन नहीं हो गया तो हाँ, उनके दांत नहीं अच्छे से विकसित हो पाएंगे, टेढ़े मेढ़े हो जाएंगे, हड्डियाँ नहीं मजबूत हो जाएंगी, हो पाएंगी, हड्डियाँ नहीं बन पाएंगी, है ना। तो कैल्सिफिकेशन की कमी हो जाएगी। फिर क्या और क्या हो रहा है, बो लेग की समस्या हो रही है।
बो लेग मतलब कि जो लेग होता है, पैर होता है, वो धनुष के आकार का हो जाता है। कैल्शियम की कमी से क्या होता है कि बच्चे में नेगेटिव जो बैलेंस हो जाता है कैल्शियम का, यानी कि कैल्शियम की अधिक मात्रा में खर्च होने लगता है। तो इस, जिससे क्या होती हैं, हड्डियाँ जो होती हैं, अस्थियाँ कमज़ोर हो जाती है। विशेषकर हाथ पैर की हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं और मुड़कर धनुष के जैसी दिखने लगती है, यानी कि धनुष आकार की हो जाती हैं, जिसी, इसी को हम बोलेग कहते हैं। और इससे क्या होता है, चलने फिरने में बच्चों को कठिनाई होती है, उनके जो घुटने होते हैं ना, आपस में टकराने लगते हैं। तो इस प्रकार कैल्शियम की कमी से बोले की समस्या हो रही है। फिर क्या हो रहा है, सूखा रोग हो जाता है, यानी कि जिसको रैकेट्स कहते हैं। आप जानते हैं कि रैकेट्स विटामिन डी की कमी से होता है, लेकिन हम, मैंने पहले ही बत, आपको बताया कि कैल्शियम, फास्फोरस और विटामिन डी आपस में क्या है, इनको हम बेस्ट फ्रेंड की संज्ञा देते हैं, क्योंकि इन तीनों का काम एक दूसरे पर निर्भर होता है और एक अगर नहीं रहेगा दूसरे का, दोनों का भी काम नहीं होगा। तो इसीलिए यहाँ पे सूखा रोग की भी चर्चा की गई है कि कैल्शियम की कमी से बच्चों में सूखा रोग हो जाता है। रिकेट्स बच्चों में होता है, विटामिन डी की कमी से होता है, और जहाँ विटामिन डी की कमी होगी वहाँ कैल्शियम और फास्फोरस की भी कमी होगी। रिकेट्स में क्या होता है, अस्थियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, ठीक है, विशेषकर पैर की हड्डियाँ, अस्थियाँ जो है हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं, मुड़ जाती हैं, और जो पसलियाँ होती हैं, जो चेस्ट की हड्डियाँ हैं, पस, पसलियाँ, वो अब बाहर की तरफ उनका उभार हो जाता है और ऐसा लगता है जैसे कबूतर की पसलियाँ बाहर उभरी हुई होती है ना, तो वैसी हो जाता है, इसलिए उसको पिजन चेस्ट भी कहते हैं। विटामिन डी की कमी से पिजन चेस्ट भी होता है, कैल्शियम की कमी से पिजन चेस्ट होता है, कैल्शियम की कमी से रिकेट्स होता है, विटामिन डी की कमी से रिकेट्स होता है, बोलेग भी विटामिन डी की कमी से होगा, ठीक है। तो जो भी डिजीज़ कैल्शियम की कमी से हो रहा है, विटामिन डी की कमी से भी होगा। बच्चों के दांत टेढ़े में नहीं निकलेंगे, स्वस्थ नहीं निकलेंगे, ढंग से नहीं निकलेंगे, समय पे नहीं निकलेंगे, है ना, उनकी बनावट टेढ़ी मेढ़ी हो जाएगी। तो इस प्रकार की समस्या कैल्शियम की कमी से होने से बच्चों में देखी जाती है, शैशवावस्था में देखी जाती है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि गर्भावस्था में कैल्शियम की कमी से क्या होता है। गर्भावस्था कह लीजिए, आप धात्री अवस्था कर लीजिए, जिसमें माता लैक्टेड वुमन जो होती है दूध पिलाती है, या एडल्टहुड कह लीजिए, यानी कि वयस्कावस्था कह लीजिए, उसमें क्या होता है, कैल्शियम की कमी से ओस्टोमेलेशिया डिजीज़ हो जाती है, है ना। ये विटा, हमने विटामिन डी के चैप्टर में इन सारे टर्म्स को पढ़ा है, ठीक है। अगर आपको याद नहीं आ रहा तो जाके विटामिन डी जाके देखिए और समझिए। तो गर्भावस्था में क्या होती है, आ, ये वयस्कों में ऑस्टोमेलेशिया हो जाती है, जिसको हिंदी में अस्थि मृदुता कहते हैं। अस्थि मृदुता में क्या होता है कि जो हड्डियाँ होती हैं ना, वो कमज़ोर हो जाती हैं और ऐसा लग, ऐसा होता है कि पाँव, कमर, गले, पीठ की हड्डियाँ नरम पड़ जाती हैं और फलस्वरूप क्या होता है, व्यक्ति आगे की तरफ झुक जाता है, ठीक है। व्यक्ति आगे की तरफ झुक जाते हैं और थोड़ी सी भी असावधानी होती है तो हड्डियाँ चटक जाती हैं, टूट जाती हैं, ठीक है। इस जिससे क्यों हाइपोकैल्सीमिया भी कहते हैं, इसको हाइपोकैल्सीमिया भी कहते हैं। जहाँ वर्ड हाइपोकैल्सीमिया आ जाएगा वहाँ समझ लीजिए कि अस्थि मृदुता यानी कि ऑस्टोमेलेशिया से संबंधित है।
उसके बाद हम देख लेते हैं वृद्धों में क्या हो रहा है। तो वृद्धों में इसकी कमी से, कैल्शियम की कमी से ऑस्टियोपोरोसिस होता है। ऑस्टियोपोरोसिस वृद्धों में हो रहा है, कैसे हो रहा है? तो ऑस्टियोपोरोसिस में क्या होता है कि हड्डियों में छोटे छोटे छेद हो जाते हैं, हड्डियों हड्डियों का क्षरण होने लग जाता है, ठीक है। इसको इंग्लिश में कहते हैं डीकैल्सिफिकेशन। डीकैल्सिफिकेशन हो जाता है, उसमें से कैल्शियम क्षड़ने लगता है, हटने लगता है। तो ये ये किस में होता है? ये वृद्धों में होता है। कैल्शियम की कमी से वृद्धों में क्या हो जाता है? ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है। इस प्रकार हम देख रहे हैं कि कैल्शियम से कमी से डिफरेंट डिफरेंट आयु में अलग अलग तरह की डिसीज़ हो रही है। बच्चों में हमने हमने देखा कि बच्चों में कैल्सिफिकेशन नहीं हो रहा है, बोले की समस्या हो रही है, रिकेट हो रहा है ना। और फिर हमने देखा था कि टिटैनी भी होता है, वयस्कों में टिटैनी रोग हो जाता है कैल्शियम की कमी से। फिर गर्भावस्था में हमने देखा कि क्या हो रहा है, गर्भावस्था कह लीजिए, एडल्टहुड कह लीजिए, लेक्टेडहुड कह लीजिए, तो यानी कि स्तनपान अवस्था, उसमें क्या हो जाता है कि अस्थि मृदुता हो जाती है, ऑस्टियोमलेशिया हो जा रहा है, और वृद्धों में क्या हो रहा है, ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या हो जा रही है। इस प्रकार कैल्शियम हमारे लिए नितांत आवश्यक है। अल्प मात्रा में कैल्शियम रहता है, लिखिए दो परसेंट ही शरीर भार का है, लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण है। आगे हम देखते हैं कैल्शियम का अवशोषण किस प्रकार से होता है। कैल्शियम का अवशोषण छोटी आंत में होता है, ठीक है, और रक्त परिसंचरण द्वारा कैल्शियम पूरे शरीर में पहुंचता है। ए, लगभग 100 मिलीलीटर रक्त में, अगर मिलीलीटर की बात करें तो 100 मिलीलीटर रक्त में 9 से 12 मिलीग्राम कैल्शियम पाया जाता है, है ना। 100 मिलीलीटर, 100 मिलीलीटर रक्त में 9 से 12 मिलीग्राम कैल्शियम पाया जाता है वयस्कों में, है ना। इसके बाद हम देख लेते हैं नेक्स्ट क्या है कि कैल्शियम के अवशोषण में सहायक तत्व। ये देखिए कैल्शियम के अवशोषण में कुछ तत्व सहायक भी होते हैं, हैं और कुछ तत्व बाधा भी डालते हैं, यानी कि कुछ ऐसे पोषक तत्व होते हैं हमारे पोषक तत्व हमारे भोजन में कुछ ऐसे तत्व भी होते हैं जो कि हमारे जो न्यूट्रिएंट है उसके ऑब्जर्वेशन में सहायता भी करते हैं और कुछ उनके ऑब्जर्वेशन में रुकावट भी डालते हैं। तो हम देख लेते हैं पहले कि अवशोषण में सहायक तत्व क्या है। तो कैल्शियम के अवशोषण में सहायक तत्व विटामिन डी है ना, विटामिन डी है। आप समझ ही जाएंगे विटामिन डी क्यों है, क्योंकि हम पहले भी कह चुके हैं ये क्या है, बी एफ है, आपस में ये बी एफ है, है ना, बेस्ट फ्रेंड है। प्रोटीन युक्त खाद्य पदार्थ जिसमें कि लाइसिन और लैक्टोज का नाम आता है, कैल्शियम और फास्फोरस का उचित अनुपात। अब देख लीजिए कि विटामिन डी जहाँ रहेगा तो कैल्शियम का क्या होता है, अवशोषण अच्छी तरह से होगा। रक्त में कैल्शियम देने का काम विटामिन डी ही करते हैं, ठीक है। रक्त में जो कैल्शियम का अवशोषण विटामिन डी ही करते हैं। प्रोटीन का अधिकता होने पर कैल्शियम का अवशोषण अधिक से होता है। प्रोटीन क्या है, लाइसिन और लैक्टोज क्या है, प्रोटीन है, है ना। तो प्रोटीन की अधिकता होने पर अगर उचित मात्रा में हमारे शरीर में प्रोटीन रहेगा तो कैल्शियम का अवशोषण अच्छी तरह से होगा। लाइसिन कैल्शियम के अवशोषण को लगभग पचास पचास प्रतिशत यानी कि फिफ्टी परसेंट बढ़ाता है। लाइसिन अगर हमारे शरीर में रहेगा, लाइसिन क्या है, एक आवश्यक अमीनो अम्ल है। जब हमने पढ़ा था प्रोटीन तो हमने देखा था ना कि दस प्रकार के जो अमीनो अम्ल हैं आवश्यक हैं।
जिसको कि हमने ट्रिक भी दिया था आपको हिल पवट्टम याद करने के लिए। और जो अनावश्यक अमीनो अम्ल है जिसको हमने कहा था पास्ता थ्री जी के ट्रिक से आप याद कर लेंगे। आप जाके उसको पीछे के वीडियो में देख लेंगे कौन कौन से आवश्यक अमीनो अम्ल हैं और कौन कौन से अनावश्यक अमीनो हैं। तो लैक्टोज क्या करता है? लैक्टोज और लाइसिन क्या करते हैं? हमारे शरीर में प्रोटीन के प्रोटीन है, जो प्रोटीन है वो कैल्शियम के अवशोषण में सहायक प्रदान करते हैं। जो लैक्टोज है वो ले, ले, आ, क्या करता है? दूध में जो है ना, दूध के प्रोटीन को किसमें बदलता है? केसिन में बदलता है और कैल्शियम में जो घुलन, कैल्शियम को घुलनशील बनाता है, ठीक है। और इस तरह से कैल्शियम घुलकर हमारे आंतों में आसानी से अवशोषण हो जाता है। कैल्शियम और फास्फोरस का उचित अनुपात जो होता है यह भी कैल्शियम के अवशोषण में सहायक है। एक रेशियो, एक भाग कैल्शियम और एक भाग क्या होना चाहिए? फास्फोरस। अगर हमारे शरीर में एक भाग कैल्शियम का है और एक भाग फास्फोरस का, एक भाग कैल्शियम का एक भाग फास्फोरस का है, तो उचित अनुपात रूप उसका अनुपात है और अवशोषण तब कैल्शियम का उचित रूप से होता है, ठीक है। अब हम कैल्शियम के अवशोषण में बाधा डालने वाला तत्व देख लेते हैं कि बाधा डालने वाला क्या तत्व है। तो कैल्शियम के अवशोषण में फाइबर बाधा डालता है, फाइबर यानी कि सेलुलोज। सेलुलोज कहाँ किसमें हमने पढ़ा था? सेलुलोज हमने कार्बोहाइड्रेट में पढ़ा था। सेलुलोज मानव शरीर में नहीं पचता है और अधिक हमारे शरीर में अधिक मात्रा में सेलुलोज रहेगा तो कैल्शियम का अवशोषण अच्छी तरह से नहीं होता है। फिर फैटी एसिड, अगर हमारे शरीर में अधिक मात्रा में फैटी एसिड रहेगा तब भी कैल्शियम का अवशोषण नहीं होता है। उसी प्रकार अनाजों में पाए जाने वाले फाइटेट और फाइटिक एसिड भी अनाजों के जो ऊपरी छिलके होते हैं उसमें उसमें फाइटिक और फाइटिक, फाइटेट और फाइटिक एसिड मिलता है, अम्ल मिलता है, जो कि पोषक तत्वों के अवशोषण में, खासकर कैल्शियम के अवशोषण में रुकावट पैदा करते हैं। छोटी आंत का जो है ना अम्लीय माध्यम, यहाँ आचार्य माध्यम लिखा हुआ है बाय मिस्टेक, बाय डिफ़ॉल्ट, अम्लीय माध्यम या अम्लीय माध्यम होगा, छोटी आंत का अम्लीय माध्यम क्या करता है? कैल्शियम के अवशोषण में बाधा डालता है। उसके बाद तांबा जो है कॉपर, ये भी कैल्शियम के अवशोषण में बाधा उत्पन्न करते हैं। तो इस प्रकार कैल्शियम से जुड़ी इतनी बातें हैं। अब हम फास्फोरस के बारे में देखेंगे कि फास्फोरस हमारे शरीर में क्या कार्य करता है। फास्फोरस हमारे शरीर के कुल भाग का लगभग एक परसेंट होता है। हमने कैल्शियम के बारे में देखा था कि कैल्शियम हमारे शरीर के कुल भार का दो परसेंट होता है, लेकिन फास्फोरस क्या है? ये एक परसेंट है, ठीक, ठीक है। तथा इस एक परसेंट का भी एट्टी परसेंट भाग कहाँ है? तो ये क्या बनाता है? कैल्शियम फास्फोरस के साथ मिलकर क्या बनाता है? कैल्शियम, कैल्शियम फास्फेट बनाता है, जो कि अस्थियों में होता है, ठीक है। इसको सही अतिथियों नहीं, अस्थियों है यानी कि हड्डियों में। इस 80 परसेंट भाग कैल्शियम फास्फेट के रूप में हमारे बोन्स में पाया जाता है, ठीक है, और बोन्स और दांतों में, और एक्स्ट्रा जो रेस्ट 20 परसेंट बचा वो हमारे शरीर के तरल ऊतकों, द्रव वगैरह में रहता है, ठीक है। तो ये फास्फोरस का हमारे शरीर में इस प्रकार से फैलाव रहता है कि 80 परसेंट हड्डियों और दांतों में और 20 परसेंट हमारे शरीर के ऊतकों में और अन्य जो एक्स्ट्रा सेलुलर जो फ्लूइड है उसमें पाया जाता है।
ठीक है, उसके बाद हम देख लेते हैं फास्फोरस का फंक्शन क्या है। फास्फोरस सभी वो कार्य करेगा जिसमें कैल्शियम, जो कैल्शियम कार्य करता है, ठीक है। हड्डी, कैल्शियम हमने देखा था, कैल्शियम ही हड्डी और दांतों का को बना रहा है। आप जहाँ भी फास्फोरस का कार्य होगा वहाँ कैल्शियम भी रहेगा, जहाँ कैल्शियम का कार्य होगा वहाँ फास्फोरस का भी। इसी तरह विटामिन डी का भी है, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, हड्डियों और दांतों के निर्माण में सहायक है, ठीक है। फिर न्यूक्लियोप्रोटीन और न्यूक्लिक अम्ल के निर्माण में सहायक है, अम्ल क्षार के संतुलन बना रहा है, कार्बोहाइड्रेट के चयापचय में सहायक है, कैल्शियम के अवशोषण में सहायक है, पौष्टिक तत्व के परिवहन यानी कि पोषक है, पौष्टिक नहीं पोषक तत्व के परिवहन में सहायक है, कोशिकाओं का विकास कर रहा है। तो इस प्रकार से फास्फोरस इतने सारे कार्य कर रहा है। फास्फोरस क्या कर रहा है कि कैल्शियम के साथ मिलकर क्या बना रहे हैं, कैल्शियम फास्फेट बनाता है, ठीक है। और कैल्शियम फास्फेट क्या है, एक अघुलनशील लवण है, साल्ट है, एक तरह का नमक है, अघुलनशील नमक है कैल्शियम फास्फेट। और ये क्या करता है, हड्डियों और दांतों पर जमा हो जाता है और उनको मजबूती प्रदान करता है, हड्डियों और दांतों को मजबूती प्रदान करता है। इसलिए कैल्शियम और फास्फोरस दोनों एक दूसरे के पूरक है। इसलिए प्रकृति ने ना दोनों को जिस जिस पदार्थ में कैल्शियम होगा वहाँ फास्फोरस भी बनाया, तो दोनों को एक साथ उपस्थिति भी प्रकृति ने दिया है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं न्यूक्लियोप्रोटीन और न्यूक्लिक अम्ल के निर्माण में हमारा फास्फोरस सहायक है। कोश, ये फास्फोरस क्या है, न्यूक्लियोप्रोटीन के रूप में कोशिका द्रव में पाया जाता है, हमारा केंद्रक में पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद अम्ल क्षार का संतुलन बनाता है। फास्फोरस की एक विशेषता होती है कि इसमें ये हाइड्रोजन को अपने आप में कैरी कर लेता है, अपने आप में ले लेता है, और अपनी इस विशेषता से यह क्या करता है, शरीर में, शरीर के जो द्रव हैं, जो फ्लूइड हैं, उसको अम्लीय होने से बचाता है, ठीक है। यानी कि बैलेंस बना के रखता है, अम्ल और क्षार का बैलेंस बनाने बना के रखता है, तथा रक्त में भी अम्ल क्षार का संतुलन फास्फोरस बना के रखता है। नेक्स्ट क्या है कि कार्बोहाइड्रेट के चयापचय में सहायक है। कार्बोहाइड्रेट के चयापचय में कैसे सहायक है, तो ये कार्बोहाइड्रेट का जो मेटाबॉलिज्म होता है, जब कार्बोहाइड्रेट का चयापचय होता है तो फास्फोरस महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। कोशिकाओं में कार्बोज के चयापचय के लिए तथा ऊष्मा उत्पन्न करने के लिए, आप जानते हैं कि एटीपी की जरूरत होती है, हमने पढ़ा था जब हमने चयापचय पढ़ रहे थे, मेटाबॉलिज्म पढ़ रहे थे कार्बोहाइड्रेट का, तो हमने पढ़ा था ना कि एटीपी की जरूरत होती है ऊर्जा के लिए, तो जिसको कि एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट कहते हैं। तो ये फास्फेट अन्य तत्वों के साथ मिलकर एटीपी भी बनाता है, एटीपी बनाने में सहायक होता है। फास्फोरस के बिना एटीपी का निर्माण नहीं हो सकता है। आप सारी चीज़ों को आप नोट डाउन कॉपी पेन पे करते जाइए, तब आपको याद रहेगा, वरना जो मैंने बकबक किया है ना वो सारा माइंड से ख़त्म हो जाएगा। बाकी स्क्रीनशॉट ले लेते रहना तुम लोग वीडियो का, तो उससे कोई ज़्यादा बेनिफिट नहीं होगा, आप डिटेल को डिस्क्राइब नहीं कर पाएंगे, इसलिए कॉपी पेन पे उसको नोट डाउन करते रहिए। नेक्स्ट क्या है कि पौष्टिक तत्व का परिवहन करता है। कैल्शियम के क्या कर रहा है, पौष्टिक तत्वों का पर, परिवहन एक एक स्थान से दूसरे स्थान पर करता है, ठीक है। कैल्शियम उसके बाद क्या है कि कोशिकाओं के विकास में सहायक है, कोशिकाओं का विकास करता है, कैल्शियम का शोषण को बढ़ाता है। कैल्शियम को शोषण को कैसे बढ़ाता है? जहाँ कैल्शियम और फास्फोरस दोनों सही अनुपात में रहेंगे, यानी कि एक एक के अनुपात में रहेंगे, वन रेशियो वन के अनुपात में रहेंगे, तो कैल्शियम फास्फोरस क्या हमारे शरीर में उचित रूप से अवशोषण होगा। तो इस प्रकार ये इसके क्या थे, ये इस प्रकार फंक्शन करते हैं, इतने प्रकार के ये हमारे शरीर के लिए फास्फोरस कार्य कर रहा है। अब प्राप्ति कहाँ से हो रही है फास्फोरस की? तो फास्फोरस वसा प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट के यौगिक के रूप में भोजन, यौगिक क्या है? यौगिक का मतलब कंपाउंड, यौगिक का मतलब क्या है? कंपाउंड है। फास्फोरस इन तीनों के वसा प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट के, वसा प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट के यौगिक के रूप में मिलता है, यानी कि कंपाउंड। हमने पढ़ा था ना कि जैसे कि क्या होता है, दूध में फास्फोरस पाया जाता है फास्फोप्रोटीन के रूप में, तो फास्फोरस प्लस प्रोटीन है, है ना, तो ये क्या हो गया, protein, phosphorus protein, nucleoprotein, nucleic acid plus protein, ये भी प्रोटीन है। वसा, phosphoprotein, phosphorus plus lipid, phospholipid, तो ये दोनों जब मिल जाते हैं तो क्या बनाते हैं, कंपाउंड बनाते हैं, यौगिक मिलते हैं। दो जब एलिमेंट मिलते हैं तो वो यौगिक बनाते हैं। तो फास्फोरस वसा, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट में यौगिक के रूप में पाया जाता है और यौगिक के रूप में ही हमारे शरीर में अधिकतम ये यूजफुल है, यूटिलाइज इसका होता है, उपयोग होता है। जिन भोज्य पदार्थों में कैल्शियम और प्रोटीन होगा वहाँ फास्फोरस अवश्य होता है। कैल्शियम और प्रोटीन होगा जिस भोज्य पदार्थ में भी, तो वहाँ हमारे शरीर में फास्फोरस अवश्य होता है। अब फास्फोरस अधिकतर ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? अंडा, दूध, मांस, मछली, हरी पत्तेदार सब्जियों में अधिक मात्रा में पाया जाता है। उसके अलावा दाल, सूखे बीज, मेवे, फल, तेल आदि में भी फास्फोरस पाया जाता है। ठीक है, अब नेक्स्ट हम अगले देखते हैं जो एलिमेंट है हमारा खनिज तत्व सोडियम। ठीक है, अभी हम लोगों ने कैल्शियम फास्फोरस के बारे में देखा, हम अब सोडियम के बारे में देखें कि सोडियम क्या कर रहा है। सोडियम क्लोरीन के साथ संयुक्त होकर क्या बनाता है, सोडियम क्लोराइड। आप जानते हैं कि सोडियम क्लोराइड क्या है? जो साधारण जो नमक हम घर में खाते हैं वो सोडियम क्लोराइड ही तो है। तो क्या बनाता है, सोडियम क्लोरीन के साथ मिलकर क्या बना रहा है, सोडियम क्लोराइड बनाता है। ठीक है, और जो कि सामान्य व्यक्ति के शरीर में कुल 92 ग्राम सोडियम रहता है, जो कि बाह्य कोशिका द्रव और आंतरिक कोशिका द्रव में पाया जाता है। ये क्लोरीन क्या है, क्लोरीन भी एक आवश्यक जो है मेजर एलिमेंट आपका मिनरल है। ठीक है, तो सोडियम क्या कर रहा है कि सोडियम जो है 92 ग्राम हमारे शरीर में रहता है और कहाँ रहता है, तो बाह्य कोशिका द्रव और आंतरिक कोशिका द्रव में, यानी कि 50% बाह्य कोशिका द्रव में और 50% आंतरिक कोशिका द्रव में। बाह्य कोशिका द्रव क्या है, जैसे कि मस्तिष्क का द्रव, आँखों के जो तरल पदार्थ होते हैं, गुहाओं में, फेरिलम्स में, एंडोलम्स में, तो ये पाए जाते हैं।
ठीक है। और ये हमारे आंतरिक क्या होता है, जैसे कि रक्त में, प्लाज्मा में, तो इस प्रकार सोडियम का डिस्ट्रीब्यूशन हमारे शरीर में होता है, ठीक है। अब सोडियम का क्या क्या कर रहा है, तो सोडियम जल संतुलन में सहायक है। वाटर बैलेंस हमारे शरीर में, शरीर में पानी का संतुलन बनाता है। पानी का संतुलन, वाटर बैलेंस, अम्ल क्षार का संतुलन, ये हमारे शरीर में अति आवश्यक है। बैलेंस नहीं रहेगा तो हमारे शरीर के अंदरूनी जो क्रियाएं हैं प्रॉपर ढंग से नहीं हो पाएंगी और बहुत सारे फिर प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाएंगे। तो जल के संतुलन में सहायक है, ठीक है, वाटर बैलेंस बना का को देख रहा है, सही कर रहा है। आमाशय से आंतों तक एंजाइम्स में क्षारीय गुण प्रदान करता है। सोडियम हमारे शरीर में क्षारीय, हमारे क्षारीय गुण प्रदान करता है, ठीक है। आमाशय से आंतों तक, आमाशय से लेकर आंतों तक हमारे शरीर में क्षारीय गुण प्रदान करता है। कोशिकाओं के अंदर और बाहर जो द्रव होते हैं, जो फ्लूइड होते हैं, उसको क्या करता है, नियंत्रित करता है। तो सोडियम की ये कार्य हैं, ठीक है। अब सोडियम की कमी से क्या होगा, तो सोडियम की कमी से दो डिजीज़ हो जाते हैं, एक को एडिसन रोग कहते हैं, दूसरे को ओडिमा कहते हैं, ठीक है। ओडी एडिसन क्या है, एडिसन में क्या होता है, कैल्शियम की जो ये सोडियम की कमी होने लगती है, अधिक मात्रा में कमी होने लगती है, ठीक है। एडिसन में रोग में होगा कि सोडियम की हमारे शरीर में से अधिक मात्रा में खपत होने लगती है, विसर्जन होने लगता है, जिससे क्या होता है, एडिसन रोग हो जाता है। ये एक तरह का एक तरह का हार्मोन है जिसकी कमी से होता है, एडिनोकार्टिकोट्रॉपिक हार्मोन, ठीक है, कि कमी से क्या होता है, एडिसन रोग हो जाता है। और इस हार्मोन एडिनोकार्टिकोट्रॉपिक हार्मोन की कमी से हमारे शरीर में सोडियम का जो होता है ना, वो नेगेटिव बैलेंस हो जाता है, यानी कि ज़्यादा अधिक मात्रा में विसर्जित होने लगता है। और अधिक मात्रा में सोडियम के विसर्जन होने से एडिसन रोग हो रहा है, ठीक है, अधिक मात्रा में विसर्जन होने से एडिसन रोग हो रहा है। और जब हमारे शरीर में जमा होने लगेगा अधिक मात्रा में तो ओडिमा रोग हो जाएगा, ठीक है। ओडिमा में क्या होता है, पानी भर जाता है हमारे शरीर की सारी जो जितने भी हमारे अंग होते हैं उसमें पानी भर जाता है, वो फूल जाती है, स्वेलिंग आ जाती है, तो ओडिमा रोग हो जाता है, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, अतिसार हो जाएगा, चक्कर आएगा, लो ब्लड ब्लड प्रेशर हो जाएगा। तो इस प्रकार की परेशानियां सोडियम की कमी से हमारे शरीर में देखने को मिलती है। प्राप्ति कहाँ से होगी, तो सोडियम का उत्तम जो स्रोत है, हम नमक खाते हैं, वो नमक है उत्तम स्रोत, ठीक है। उसके अलावा हरे पत्तेदार सब्जियों में अधिक मात्रा में पाया जाता है। फल, अनाज, दाल में सोडियम में सोडियम कम मात्रा में होता है। फल, अनाज, दाल में सोडियम कम मात्रा में होता पाया जाता है। और एक हम एडल्ट की बात करें तो एक एडल्ट में दो से छः ग्राम प्रतिदिन सोडियम की आवश्यकता होती है। दो से छः ग्राम एक एडल्ट में सोडियम की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि पोटेशियम के बारे में, पोटेशियम साहब हमारे शरीर में क्या कर रहे हैं। तो पोटेशियम का जो अधिकांश भाग है विभिन्न कोशिकाओं में रहता है, ठीक है, लेकिन ये कोशिकाओं में रहता है, लेकिन ये बाह्य कोशिका द्रव में कम पाया जाता है, आंतरिक में ज़्यादा। कोशिका कहाँ है, हमारे अंदर ही तो है, तो ये आंतरिक कोशिका द्रव में अधिक पाया जाता है। इसके पहले हमने देखा था कि पोटेशियम जो सोडियम जो था वो आंतरिक और बाह्य सब जगह पाया जाता है। लेकिन ये पोटेशियम की अगर बात करें तो हमारे बाह्य कोशिका द्रव में कम पाया जाता है और ये आंतरिक में अधिक, अधिकांश भाग विभिन्न कोशिकाओं के अंदर पाया जाता है। एक वयस्क व्यक्ति की बात करें तो एक वयस्क व्यक्ति में अढ़ाई सौ ग्राम पोटेशियम पाया जाता है। उनके शरीर में, एक वयस्क एडल्ट के शरीर में अढ़ाई सौ ग्राम पोटेशियम पाया जाता है। पोटेशियम सभी प्रकार के भोज्य पदार्थों में पाया जाता है, इसलिए जनरली इसकी कमी नहीं हो जाती, होती है। जैसे कि दूध, दही, पनीर, अंडा, मांस, मछली आदि में, सब्जियों में पोटेशियम पाया जाता है। और प्रतिदिन के अगर रिक्वायरमेंट्स की बात करें तो प्रतिदिन की रिक्वायरमेंट इसकी एक एडल्ट की है वन पॉइंट फाइव से छः ग्राम तक पोटेशियम प्रतिदिन की डेली रिक्वायरमेंट्स है, है ना। इस प्रकार पोटेशियम हमारे लिए आवश्यक है। अब हम देखते हैं सल्फर। सल्फर कोशिकाओं में दो अमीनो अम्ल मिथियोनिन और थियो, मिथियोनिन और सिस्टीन के रूप में रहता है। जो आवश्यक अम्ल है मिथियोनिन और सिस्टीन, इसके रूप में एक प्रकार के प्रोटीन है, है ना। अमीनो अम्ल क्या होते हैं? प्रोटीन होते हैं। तो सल्फर प्रोटीन के साथ संयुक्त रूप से पाया जाता है। आप प्रोटीन वाले चैप्टर में देखेंगे कि प्रोटीन का निर्माण कैसे हो रहा है, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, है ना। नाइट्रोजन कितना परसेंट होता है? तो सिक्सटीन परसेंट। उसी तरह प्रोटीन का प्रोटीन का निर्माण कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन के अलावा इसमें सल्फर भी पाया जाता है, ठीक है। जो नोटिसेबल मात्रा में सल्फर पाया जाता है, यानी कि एक परसेंट सल्फर पाया जाता है। कितना पाया जाता है? प्रोटीन में एक परसेंट सल्फर पाया जाता है। और ये क्या है? सिस्टीन और मिथियोनिन, ये प्रोटीन ही तो है, अमीनो अम्ल ही तो है। तो सल्फर अमीनो अम्ल के रूप में ही हमारे शरीर में कोशिकाओं में पाया जाता है। और सल्फर किसके लिए आवश्यकता है? तो हमारी जो त्वचा का रंग है, हमारे बाल का रंग है, हमारे जो नाखून हैं, ठीक है, त्वचा की स्पेशली त्वचा और बाल के रंग के लिए सल्फर ही जिम्मेदार होता है। सल्फर में एक तत्व पाया जाता है जिसको कि मेलेनिन कहते हैं, ठीक है, मेलेनिन कहते हैं। गंधक में मेलेनिन होता है जो कि हमारे कलर, हमारा जो रंग कैसा, हम गोरे होंगे, काले होंगे, सांवला होंगे, बाल हमारा ब्राउन होगा कि ब्लैक होगा, है ना, किस प्रकार का होगा कि वाइट होगा, उसके लिए जिम्मेदार क्या है? मेलेनिन होता है। मेलेनिन की जब कमी हो जाती है ना लोगों के शरीर में, तो आप देखते हैं कि किसी किसी का बॉडी शरीर चकत्तेदार हो जाता है, वाइट जिसको सफ़ेद दाग कहते हैं, तो वो कोढ़, जिसको कोढ़ भी कहते हैं, उस वो डिजीज़ हो जाती है, मेलेनिन की कमी के वजह से ही होती है, ठीक है। तो इस प्रकार सल्फर हमारे शरीर में विभिन्न कार्य कर रहा है। तो आज ये चैप्टर यहीं पे समाप्त करते हैं। ये अभी हमने देखा कि जितने भी हमारे मेजर मिनरल्स हैं, मेजर मिनरल्स के बारे में हम लोगों ने देखा कि मेजर मिनरल हमारे लिए जो है मुख्य मेजर मिनरल्स, इसकी हम लोगों ने चर्चा करी कि मुख्य मिनरल, मेजर मिनरल किस प्रकार से हमारे शरीर में काम करते हैं। क्लोरीन और मैग्नीशियम का उतना नोटिसेबल वर्क नहीं है, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे कैल्शियम, फास्फोरस, पोटेशियम, सल्फर और सोडियम की ही चर्चा करी है, ठीक है। तो I hope आप लोग को क्लास समझ में आया होगा। अगर कुछ पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई अवश्य दूंगी। Thank you so much.